दोस्तों, बांग्लादेश वर्सेस इंग्लैंड के बीच होने वाला है आज का दिन का सेकेंड मैच होगा दोस्तों women's T twenty world cup का। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इस वीडियो जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था, पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आगे हम लोग डिस्कस भी करेंगे। स्पिन टू विन सबको पता है। लिंसी स्मिथ, ये एक पंत इस मैच में साबित हो सकता है, इवन रिसेंट फिनिश्ड। दोस्तों द हंड्रेड वुमेन्स में ना सोफी एक्लेस्टन से भी ज़्यादा अच्छा बॉलिंग लिंसी स्मिथ का था, बहुत तगड़ा बॉलिंग था इनका। बांग्लादेश के स्पिनर्स भी की होंगे ऐसा मैं मानता हूं। बांग्लादेश अगर बॉल फर्स्ट करते हैं अच्छा खासा प्रेशर करेगा। बांग्लादेश का प्रॉब्लम होगा इनका बैटिंग, इनका बैटिंग बहुत वीक है, शायद ज़्यादा रन ना बनाए, इंग्लैंड चेस कर जाएंगे अगर चेस करते हैं। बट अगर बैट फर्स्ट होता है दोस्तों इंग्लैंड का, तो दोस्तों बांग्लादेशी स्पिनर्स आपको फैंटेसी वैल्यू प्रोवाइड करने वाले हैं। Nigar Sultana specially bat first Bangladesh से एक बड़ा स्कोर आ सकता है। निगर सुल्ताना बहुत अच्छी प्लेयर है और स्पिन की अच्छी प्लेयर है, स्वीप भी करती है। नेट सिवर ब्रंट एक रिस्की दोस्तों कैप वीसी ऑप्शन है, मैं मानता हूँ। ड्रॉप और रोटेट कर सकते हो दोस्तों। अगर समहाउ बांग्लादेश ने बैटिंग ले लिया फर्स्ट इनिंग्स में तो दोस्तों ये पॉइंट आपको याद रखना चाहिए और इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे जब सीवर के बारे में बताएंगे। डैनी वेट मेरे हिसाब से बहुत बेहतरीन पंत है, इनको स्पिन अच्छा आता है। ये पाकिस्तान में जाके एक सीरीज़ हुआ था, आ, बांग्ला पाकिस्तान का डोमेस्टिक सीरीज़ था जहाँ पे कुछ फॉरेन प्लेयर्स खेले थे, उसमें बहुत अच्छा खेला था और स्पिन बहुत अच्छी खेलती है। ये ऑफ साइड में अच्छी क्रिकेट खेलती है, मतलब ये जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर्स है ना, निदा दर, सॉरी निदा नहीं, नाहिदा अख्तर जैसी, उनके अगेंस्ट, लेग स्पिनर के अगेंस्ट, शौना अख्तर, रबिया खान के अगेंस्ट ये प्लेयर आपके लिए पंत हो सकती है डैनी वेट। तो चलो डिटेल्स में Analysis करते हैं, समझते हैं इस मैच का क्या रहेगा बेस्ट कॉम्बिनेशन। इस मैच का फाइनल अपडेट मैं आपको प्रोवाइड करूंगा टेलीग्राम पे, जुड़ जाना टेलीग्राम, डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक मिल जाएंगे। शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में ये फोर्थ मैच होगा और आज का दिन का सेकेंड मैच। सेकेंड मैच मतलब थोड़ा सा टायर्ड पिच आपको दिख सकता है इस वेन्यू में। रन इस साल women's T twenty world cup का दो मैच हुआ है, दोनों बार फर्स्ट इनिंग्स में सात विकेट और दस विकेट, सेकेंड इनिंग्स दोनों बार चेस नहीं कर पाया, स्लो ट्रैक था। इवन नाइट वाला जो मैच हुआ उसमें भी पिच स्लो डाउन हो गया था श्रीलंका वर्सेस पाकिस्तान वाला मैच में। सेकेंड इनिंग्स में सदिया इकबाल, नशरा संधू भर भर के विकेट लेके गई थी। और उससे पहले जो वो मैचेस हुए थे दोस्तों, 50 ओवर्स मैचेस हुए थे, किसके खिलाफ, अफगानिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका, उसमें भी हमें दो मैच में तो भर भर के विकेट दिखा है। एक मैच में सिर्फ स्कोर बना था रहमानुल्लाह गुरबाज जो चेज नहीं हुआ था, 134 पे ऑल आउट, स्पिन हो रहा था, रशीद ने विकेट निकाला। तो स्पिनर्स की रोल लेंगे इस पिच में। Even left arm orthodox specially उनका बॉल ना विकेट में फिनिश होता है तो ज़रूर ले सकते हो। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स मैं मानता हूँ लिंसी स्मिथ स्पेशली डिफेंशियल बन सकते हैं अगर खेलते हैं तो। इस वेन्यू में 48 मैचेस में 28 बैट फर्स्ट, 20 बैट सेकेंड, मतलब सेकेंड इनिंग्स में कम हुई नहीं हुआ है, बहुत रेयर वेन्यू दिखेगा आपको। एवरेज 144 मेंस में, वुमेन्स में और कम हो सकता है। मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा पेसर्स को सपोर्ट मिलेगा। अगर एकदम से फ्रेश ट्रैक रहा बात अलग, बट ये सेकेंड मैच है एक दिन का तो चांसेस तो कम ही है।
अगर आप देखोगे हेड टू हेड तीन मैचेस, तीनों मैच किसने विन किया? इंग्लैंड ने विन किया। मैंने क्या किया, बांग्लादेश में ऐड कर दिया, नहीं, ये तीनों मैच इंग्लैंड ने दोस्तों विन किया, इनके बीच जब हेड टू हेड हुआ है। लास्ट मैचेस के कुछ परफॉर्मेंस, इंग्लैंड का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है रिसेंट टाइम्स में। मैं मा, मैं मानता हूँ दोस्तों, मैं बिलीव है दोस्तों इंग्लैंड को इस साल बहुत अच्छा करना चाहिए। ये best, one of the best team है जितने भी टीम्स है ना। इवन मैं ऑस्ट्रेलिया के मुकाबले दोस्तों इंग्लैंड को स्लाइटली एडवांटेज दूंगा क्योंकि उनके पास स्पिनर्स बहुत अच्छा है, सारा ग्लेन, सोफिया एक्लेस्टन और दोस्तों लिंसी स्मिथ। फोर्थ स्पिनर इनके पास चार्ली डीन है। सोच रहे हो टीम कितना स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। और, और एक बात क्या है पता है, ये तीनों बैटिंग भी करना जानती है। सारा ग्लेन भी हिटिंग कर लेती है, क्लिस्टन तो ऑलराउंडर ही है, लिंसी स्मिथ भी थोड़ी बहुत हिटिंग करना जानती है, इवन चार्ली डीन जो नहीं खेल रही है वो भी हिटिंग करना जानती है। ऑलराउंडर्स भरे हुए हैं दोस्तों। मुर्शिदा खातून साथी रानी के साथ ओपन, शोभना मुस्त्री, ताज निहार, निगर सुल्ताना, शौना अख्तर, रितुमोनी, ऐसा पहला मैच में बैटिंग ऑर्डर था, इसके आसपास होगा। अगेंस्ट स्कॉटलैंड वोमेन्स इनसे रन नहीं बन रहा था, तो इंग्लैंड वोमेन्स का क्वालिटी पेस के अगेंस्ट, क्वालिटी स्पिन के अगेंस्ट बहुत मुश्किल है। मुर्शिदा प्लेयर अच्छी है, लेफ्टी बैटर, अगर चल गया तो सही बात है। ओपोनेंट के पास leg spinner, left arm orthodox bowler और दोस्तों दो दो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, तो इनका चलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि लेफ्टी बैटर है। इस बैटिंग ऑर्डर में एक ही लेफ्टी बैटर है जो जेन्युइन बैटर है, तो ये आपके लिए बढ़िया साबित हो सकती है इस मैच में ग्रैंड लीग में, बट एसएल में कोई नहीं प्रेफर करेगा। लास्ट मैच ये देखेगा रिसेंट परफॉर्मेंस, लास्ट मैच में बारह बनाया, उससे पहले वार्म अप में डू नॉट बैट पाँच और उससे पहले टी ट्वेंटी में तीन दो ग्यारह, कुछ ऐसा परफॉर्मेंस। टी ट्वेंटी में अड़तालीस मैच बाईस का एवरेज से नौ सौ दस रन है। अगर आप देखोगे साथी रानी ठीक ठाक प्लेयर है, बट इस मैच के लिए आइडियल नहीं है। लास्ट मैच से पहले तक टी ट्वेंटी में पाँच मैच में पचास था, लास्ट मैच में अच्छा खेला twenty nine run, recently warm up में भी अच्छे खेले, उससे पहले टी ट्वेंटीज़ में ठीक ठाक परफॉर्मेंस था। शोभना मुस्त्री अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं, लास्ट मैच में थर्टी सिक्स, बट इस मैच में देखो कोई नहीं लेने वाला है, मैं भी प्रीफर नहीं करूंगा। ग्रैंड लीग का बात अलग हुआ, एसएल पे तो नहीं। ताज नहार, इनको भी एसएल पे एकदम से नहीं देना है हमें। इस मैच में मेरे हिसाब से टू डाउन आनी चाहिए निगर सुल्ताना, और आने भी वाली है मोस्ट प्रोबेबली। लास्ट मैच में पाँच रन बनाए थे, नहीं इससे ज़्यादा ही बनाया था, यहाँ पे शायद एडिट में मिस्टेक हुआ, बट प्लेयर अच्छी है। 99 टी ट्वेंटी आई में दो सौ सत्ताईस का एवरेज से 1900 प्लस रन, इस टीम से बेहतरीन प्लेयर। और एमी जोन्स का बैटिंग ना नीचे होगा, ठीक है, और इंग्लैंड टीम इतना स्ट्रांग है कि अगर सेकेंड इनिंग्स हुआ तो एमी जोन्स का बैटिंग चाहिए ही नहीं। निगर आपको, आपके लिए मेरे हिसाब से इस मैच में विकी से ज़्यादा बेटर चॉइस है, बट अगर आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट चाहिए तो एमी जोन्स दे सकती है, क्योंकि एक्लेस्टन डेथ करेंगी, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर, उस कंडीशन में ठीक है। बट अगर आपको विकेट कीपिंग बैटर चाहिए तो निगर मेरे हिसाब से right to right better choice. यहाँ पे देखोगे तो शौना अख्तर, इन्होंने रिसेंट टाइम्स में बॉलिंग कराया, वार्म अप में भी एक ओवर नहीं, लास्ट मैच में एक ओवर डाला, वार्म अप में विकेट निकालते हुए दिखे हैं। मेरे हिसाब से टीम में रख लो, लोअर ऑर्डर हिटिंग भी करना जानती है, और ये ना बॉलिंग अप करती है, पता है, पीछे ओवर्स डालती है, मतलब बारह तेरह ओवर के बाद इंट्रोड्यूस होती है, अच्छी डिफरेंशियल बन सकती है। बॉल फर्स्ट ट्राई करना है, बॉल सेकंड रोटेट कर सकते हो।
रितु मोनी लास्ट मैच में बहुत अच्छा बॉल डाला, चार ओवर में दो विकेट। ऐड कर सकते हो if you want अपनी टीम में, not a bad choice, but right arm medium बहुत ईजी हो जाएगा खेलने के लिए दोस्तों इंग्लैंड के लिए, तो शायद रोल इनका लेस हो इस मैच में, मैं भी प्रेफर ना करूँ। फ़हीमा मशफिक है, बॉल फर्स्ट तो बहुत ही ज़्यादा, चार ओवर लास्ट मैच में एक विकेट, दस रन और लेग ब्रेक बॉलर है, ठीक ठाक बॉलिंग डाल देती है और ठीक ठाक क्या है, सही है, अगर बॉल फर्स्ट होता है तो सही है मेरे हिसाब से। देखोगे तो रबिया खान थोड़े बहुत लोअर ऑर्डर में हिटिंग, 29 टी ट्वेंटी में 88 रन, 92 ओवर, 31 विकेट। लास्ट मैच में चार ओवर में एक विकेट, सेफ है, वार्म अप में दो विकेट, एक विकेट था, उससे पहले टी ट्वेंटी में तीन दो चार, मेरे हिसाब से बैक करना चाहिए। नाहिदा अख्तर इस टीम का सबसे बेहतरीन बॉलर है, 87 T twenty ninety nine wicket, both condition रख लो। और इनका ना स्पिन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ना अंदर के तरफ आता है, बाहर नहीं जाता है, कम बाहर जाते हैं, तो ये इससे थोड़ा सा डैनी वेट को दिक्कत हो सकता है, अदरवाइज डैनी वेट भी अच्छी है मेरे हिसाब से, नहीं रखना सही है, बहुत कंडीशन सेफ है, पब्लिक तो इसको मस्ट पिक बना के चलेंगे दोस्तों, बहुत condition. Marufa Akhtar last match में तीन ओवर एक विकेट, अच्छा बॉल था, एक विकेट भी निकाला, बट स्टिल मैं इस मैच में इनको प्रेफर नहीं करने वाला हूँ। छब्बीस टी ट्वेंटी में अठारह विकेट चौहत्तर ओवर। अब प्लेयर्स बेंच में रहेंगी, उनमें से सुल्ताना खातून अगर देखते हो टी ट्वेंटी में उन्नीस मैच इकतीस रन उनचालीस ओवर दस विकेट है, ऑफ ब्रेक बॉलर है, ओपोनेंट के पास लेफ्टी बैटर है ही नहीं टॉप में, एक ही है फ्रैग है मिडल ऑर्डर में, शायद अगर खेलती है तो तो शायद ही खेले सुल्ताना खातून, खेलती है तो डिफेंशियल ले सकते हो। तेरह मैच दस wicket. Dilara Akhtar T twenty में पंद्रह मैच एक सौ one hundred eighty three run, chances कम दिख रहा है इनका, वार्म में दस और नौ। जहानारा आलम चांसेस बहुत ही कम है, right arm medium. Disha Biswas batter है, फिलहाल मुझे नहीं लग रहा है कि कोई चेंजेस होते हैं दोस्तों, लास्ट मैच ऊपर से विन करके आ रहे हैं। बॉलिंग से अगर देखोगे ओवर्स डिस्ट्रीब्यूशन, मारूफा अख्तर, नहीदा, फ़हीमा खातून आपको पावर प्ले में करते हुए दिखेंगे, मारूफा, नहीदा अख्तर, रबिया आपको डेथ में करते हुए दिखेंगी। मारूफा का चांसेस डेथ ओवर में थोड़े से कम हो जाते हैं दोस्तों, कई कबार इनको डेथ में इंट्रोड्यूस नहीं करता है तो इनकी जगह कोई स्पिनर आ सकता है, वो स्पिनर हो सकता है दोस्तों शौर्ना या फिर फ़हीमा खातून। बॉल फर्स्ट हुआ तो दोस्तों कोई भी अगर डेथ हो कर सकते हैं, मेरे हिसाब से स्पिनर्स ही कराएंगे। ओवर्स डिस्ट्रीब्यूशन मारूफा एक छः और ट्वेंटी ओवर डाला लास्ट मैच में, नहीदा दो चार तेरह उन्नीस, फ़हीमा पावर प्ले में डाले एंड एक ओवर पीछे सिक्सटीन, मिडल ओवर में एक over eight. Rabeya Khan basically middle over डालती है, रितु मनी दस बारह पंद्रह सत्रह। इस मैच में रितु मनी का ओवर कट हो जाएगा तो शौर्ना अख्तर के ऊपर टीम का इंपॉर्टेंस, और दोस्तों थोड़े से मेरे हिसाब से शौर्ना अख्तर इस मैच में आपके लिए पन साबित हो सकती है। रिसेंटली वार्म अप में भी अच्छा गया। इंग्लैंड से देखोगे तो डैनी वेट ओपन मैं बुशेर दोस्तों, एलिस कैप्सी, फिर आएंगे Nat Sciver Brunt, Heather Knight, Amy Jones. मैं क्या बोल रहा था कि अगर चेस करता है ना नेट सीवर, देखो टू डाउन है, अगर सत्तर अस्सी चेस करने को मिलेगा ना इंग्लैंड को तो टू डाउन नेट सीवर शायद ज़्यादा रन बनाए ना, ज़्यादा से ज़्यादा तीस पैंतीस, तो रिस्क हो जाएगा नेट सीवर को सेकेंड इनिंग्स में लेना, फर्स्ट इनिंग्स में ज़रूर ले लेना है, ठीक है, क्योंकि आप एलिस कैप्सी को नहीं छोड़ सकते, ये ऑब्लिक डाल सकती है।
एमी जोन्स मेरे हिसाब से फ्रेया कैम्प खेलेंगी इस मैच में। Sophie Ecclestone, Sarah Glenn, Linsey Smith, Lauren Bell बहुत तगड़ी बॉलिंग यूनिट है, बहुत अच्छी बैटिंग यूनिट भी है। इनसे देखोगे तो Danni Wyatt T two India में 160 मैच में 127 ओवर 46 विकेट, अभी तो बॉलिंग बहुत कम करती है, वार्म अप में पैंतीस सात, बैटिंग से बाईस का एवरेज, रिसेंट टाइम्स में अच्छा क्रिकेट खेला और द हंड्रेड में भी ना टच में थी, मेरे हिसाब से लेना चाहिए आपको। माया बुशेर के साथ ओपन करेंगी, 35 मैच 538 रन है, 23 का एवरेज से, अटैकिंग क्रिकेटर है, निकल के खेलती है, सीधा खेलती है। मेरे हिसाब से स्पिन बॉलिंग कैसी खेलेंगी सवाल है। देखो छः ओवर तक तो मुझे लगता है कि ये शायद खेल जाएंगी, छः ओवर के बाद इनके लिए बहुत मुश्किल होगा। तो बैट अगर फर्स्ट इनिंग्स में होता है तो इनको ड्रॉप ही कर दो, अगर सेकंड इनिंग्स में बैट होता है तो ट्राई करो। मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि सेकंड इनिंग्स में शायद छः ओवर में इंग्लैंड ख़त्म भी हो जाए, मतलब मैच नियर अबाउट ख़त्म हो जाएगा। बट फर्स्ट इनिंग्स हुआ तो छः ओवर के बाद भी बहुत ज़्यादा मैच बचा रहेगा और वहाँ पे विकेट आ सकता है स्पिनर का, तो मैं स्पिनर को ही बैक करूँगा। एलाइस कैप्सी ये अच्छी स्पिन खेलती है क्योंकि ये सीधा खेलती है, डाउन द ग्राउंड खेलती है, निकल के खेलती है। तेईस का T twenty average, recent form बहुत अच्छा नहीं था, इवन द हंड्रेड भी। एक चीज़ और है, एलाइस कैप्सी ना टूर्नामेंट का शुरू में अच्छा खेलते हैं, मैंने ये नोटिस किया वुमेन्स आईपीएल स्टार्टिंग में अच्छा खेला, मिडिल एंड एंड होते होते एकदम से फॉर्म डाउन हो गया। सेम है द हंड्रेड में भी, यहाँ पे भी पहला मैच है, रख सकते हो बट मस्ट भी प्लेयर नहीं है। नेट सिवर ब्राउन थोड़े बहुत बॉलिंग करते हुए दिखेंगी, ये हो सकता है इस टीम का ना सेकंड पेसर हो, ठीक है। रिसेंटली वार्म अप में इकतीस और एक मैच में एक विकेट निकाला, द हंड्रेड में बॉलिंग पूरा ओवर करा रही थी, तो मेरे हिसाब से नॉट अ बैड चॉइस रख सकते हो, डेथ ओवर में भी आ सकती है। एक सौ बाईस टी ट्वेंटी में टू एट्टी नाइन ओवर छियासी विकेट, सत्ताईस का एवरेज, स्टार प्लेयर है, बैट फर्स्ट तो बहुत सही चॉइस है। यहाँ पे देखोगे तो हेदर नाइट बैट फर्स्ट ले सकते हो, छब्बीस का एवरेज, ये पिच बहुत स्लो स्लगिश होगा और शारजाह मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा मुश्किल हो रहा है दुबई के मुकाबले रन बनाना, तो मैं अभी हेदर नाइट को चेजिंग में तो रखूँगा ही नहीं, बैट फर्स्ट भी शायद ना रखूँ। वार्म अप में सात और पाँच स्पिन होगा, द हंड्रेड में अच्छी टच में थी, चौबीस छत्तीस फोर्टी थ्री, बट उसमें ऊपर बैटिंग करती थी। एमी जोन्स, निगर सुल्ताना मेरे हिसाब से बेटर है, इक्कीस का एवरेज, एक सौ सात मैच, पंद्रह सौ रन, मिड ओवर में बैटिंग करेंगी, ऊपर स्पिन खेलना पड़ेगा इनको, थोड़ा सा दिक्कत होगा लंबी शॉट मारने में क्योंकि अटैकिंग क्रिकेटर है, स्लॉग स्विक लगाती है। फ्रेया कैम्प 19 मैच में उनचालीस ओवर सोलह विकेट। देखो ग्रैंड लीग में अगर कोई प्लेयर को बैक करना है ना इस मैच में इंग्लैंड टीम से, वो है फ्रेया कैम्प, क्योंकि ये लेफ्टी बैटर है, तो logically left arm orthodox leg spinner के अगेंस्ट इसका प्रमोशन बनता है। बट उतनी भी क्वालिटी ऑप्शन मेरा नहीं मानना है कि है जो स्पिन के खिलाफ, देखते हैं कैसे खेलते हैं, तो शायद ग्रैंड लीग में ही यूज़ करेंगे, बहुत अच्छा भी कर सकती है बट डाउट है। Sophie Ecclestone cap BC option default है, शायद पब्लिक इनको कैप्टन भी बनाएंगे। छियासी टी ट्वेंटी में दो सौ बावन रन, तीन सौ पंद्रह ओवर, एक सौ छब्बीस विकेट, बेहतरीन प्लेयर। रिसेंटली वार्म अप में एक में बॉलिंग नहीं किया, एक में एक विकेट। द हंड्रेड में ठीक ठाक टच में थी बट यार इंटरनेशनल प्लेयर है, क्वालिटी ऑप्शन है, सभी इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे, बैट फर्स्ट या बॉल फर्स्ट हो।
बट आप सारा ग्लेन को भी बना सकते हो, अच्छे टच में थे। द हंड्रेड में भी विकेट था इनका, दो विकेट दो विकेट, जीरो विकेट। वार्म अप में दोनों मैच में विकेट है। टी ट्वेंटी में चौंसठ मैच में इक्यासी विकेट, रॉ विकेट टेकर है। और इनके साथ लिंसी स्मिथ ऐड करो, तेरह टी ट्वेंटी है, पंद्रह विकेट। ये देखो द हंड्रेड में हाँ तीन विकेट है। और उसके बाद domestic ODI zero zero, warm up में एक विकेट, डू नॉट बॉल. ये कमाल की डिफरेंशियल बन सकती है इस मैच में खेलती है तो। लॉरेन बेल तेईस मैच बत्तीस विकेट, पेस है इनके पास, स्पेशली इनिशियली साथी रानी को मुश्किल हो सकता है और थोड़ा बहुत बाउंसर भी डाल जाती है, लेंथ बॉल भी है इनके पास, तो वहाँ पे मुर्शिदा जो अटैकिंग क्रिकेट खेलेंगी उनको भी दिक्कत हो सकता है। ऐड कर सकते हो, नॉट अ बैड चॉइस, क्योंकि इस टीम के पास ना तीन मेरे हिसाब से पेसर रहेगा, एक होगा नेट सीवर, एक होगा फ्राया कैम्प, तो इनके पेस कम है और इनको शायद बॉलिंग भी कम मिले, और राइट टू राइट पेसर होगा लॉरेन बेल, ज़्यादा बॉलिंग के चांसेस है। बेंच में जो प्लेयर है उनमें से चार्लेट डीन अगर देखते हो टी ट्वेंटी में उनतीस में छत्तीस विकेट, बढ़िया प्लेयर है, वार्म अप में दोनों में विकेट है, बट मैं मानता हूँ शायद लिंसी स्मिथ को खिलाएगा, खिलाना चाहिए। द हंड्रेड में उतनी अच्छी टच में नहीं थी चार्ली डीन, एक बार तीन विकेट, दो बार zero zero. Danielle Gibson pacer है, बट देखो मिडल ऑर्डर में एक लेफ्टी बैटर खिलाने वाले हैं दोस्तों टीम, तो शायद फ्रेया केम्प खेलेंगी, अदरवाइज गिब्सन बहुत क्वालिटी वाइज बेटर है, हिटिंग भी कर लेती है, बॉल भी डालती है, बट नहीं चाहिए इंग्लैंड को बॉलर। तीन तो पेसर हो चुका है, दो पार्ट टाइमर और एक जेन्युइन पेसर, मुझे नहीं लगता कि गिब्सन खेलने वाली है। और ये लेफ्ट आर्म मीडियम भी है फ्रेया कैम्प, वहीं पे ये राइट आर्म मीडियम है, तो शायद द हंड्रेड में अच्छी टच में थी, जीरो विकेट बाईस रन, दो विकेट दो विकेट, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस थी। टी ट्वेंटी में अठारह में नौ विकेट पैंतालीस ओवर एक सौ तैंतीस रन। सोफिया डंगली ओपन मुझे लग रहा है मैं बुशेर करेंगी, तो ये शायद ना खेले। सैंतीस मैच तेईस का average eight sixty two, warm up में do not bat do not bat खेला ही नहीं, द हंड्रेड में भी टच में नहीं थी। बेसिद शायद ही खेले दोस्तों, तो इग्नोर ही करते हैं। प्लेयर्स बैटल निगर सुल्ताना को किससे दिक्कत हुआ? एक्लेस्टन छः बॉल में रन ही नहीं बना और एक बार आउट होकर रखा है। डीन के खिलाफ बीस में उन्नीस, सिवर छः में छः। सोफी सोफिया डंगली दिक्कत नहीं हुआ। जहानारा को तेरह में उनतीस, ये जहानारा के खिलाफ ना ये fair break women's T twenty में परफॉर्मेंस था इनका। नहीदा नौ में बारह, रितुमणि नौ में पाँच और फहीमा दस में नौ। हेदर नाइट को एक बार जहानारा ने आउट किया उन्नीस में तीस, बहुत रन कंसीड हो गया। जहानारा ने डैनी वेट को भी आउट किया एक ही बॉल में एक बार, चलो इसने कई प्लेयर को आउट किया। सीवर के खिलाफ किसी का खास मैचअप नहीं है, तो देखो विकेट ही नहीं है, थोड़ा स्लो खेला है सीवर। नहीदा को देख के खेला उन्नीस में दस, फहीमा को अच्छा खेला नौ में उन्नीस। लास्ट हेड टू हेड हुआ था 2018 में, तो देखो यार कैसे बनेगा ना, तो लास्ट हेड टू हेड बहुत पहले हुआ था। इंग्लैंड चेस कर रहा था छिहत्तर, सिक्सटी फोर पे तीन हो गया दोस्तों। एक में इंग्लैंड एक 153 फॉर सेवन बनाया फर्स्ट इनिंग्स में। मैं ये प्रेफर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि टीम्स में इतने सारे चेंजेस है ना, तब जहानारा का हेड टू हेड में रिकॉर्ड भी है, इसलिए शायद आपको वहाँ पे भी परफॉर्मेंस मिल रहा है। बट मैं समहाउ मानता हूँ कि स्पिनर्स ही की होगा इंग्लैंड के लिए, सॉरी बांग्लादेश के लिए। अब चलते हैं हम लोग ड्रीम इलेवन टीम में। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करते हुए जुड़ जाओ। टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक एडेड है।
दोस्तों, इस मैच में जो मेरा टीम बनेगा ना, निगर सुल्ताना विकी में बेस्ट चॉइस है राइट टू राइट। इनके साथ ऐड करने वाला हूँ दोस्तों बैटिंग सेक्शन से डैनी वेट। हैदर नाइट नहीं लूँगा मैं ऐसे भी, मुर्शिदा को भी नहीं, नहीं, नहीं ले रहा हूँ। माया बुशेर ऐड कर सकते हो मैं भी चेजिंग में। साथी रानी ज़रूरत नहीं है, मोस्तरी ज़रूरी नहीं है, तेज़ नहार ज़रूरत नहीं है और स्ट्रोंगली भी ज़रूरत नहीं है। नेट सिवर ब्रांड हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। रितु मोनी देखो राइट आर्म मीडियम खेलने का आदत है इंग्लैंड वुमेन का, फिलहाल मैं नहीं ले रहा हूँ। डिफेंशियल हो सकता है क्योंकि स्लोअर बॉल वगैरह में विकेट गिर सकते हैं अगर ओपोनेंट ज़्यादा अटैक करने का कोशिश किया, स्पेशली बॉल फर्स्ट। शोर्ना एक अच्छी डिफेंशियल बन सकती है, अभी नहीं लेते हैं। मैं एलाइस कैप्सी लेता हूँ, वन डाउन आ जाएंगी शायद, आफ्टर टॉस रोटेशन बिंदास कर सकते हो। फहीमा मस्ट पिक है मेरे लिए, नहीदा मस्ट पिक है, एक्लिस्टन मस्ट पिक है, रबिया सेफ है हमारे लिए, ग्लेन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इस मैच में, लॉरेन बेल और दोस्तों लिंसी स्मिथ मेरा ट्रम्प साबित होंगी अगर खेलती है तो। बहुत सेफ एंड साउंड चॉइस है। यहाँ पे अगर बॉल फर्स्ट हो गया ना इनका, इनका अगर बॉल फर्स्ट होता है रिस्क ले सकते हो आप कैप्सी के जगह या फिर किसी और प्लेयर की जगह। किसको ऐड करने का दोस्तों, ऐड करने का दोस्तों आप यहाँ से शोर्ना अख्तर को, अच्छी डिफेंशियल बन सकती है। रितु मोनी भी डिफेंशियल अगर लेना है तो लो, पब्लिक का चॉइस है, बट मैं मानता हूँ Shorna Akter leg spinner, spinner important रहेंगी इस मैच में इंग्लैंड वुमेन के लिए, बांग्लादेश वुमेन के लिए। कैप बीसी में पब्लिक का डिफ़ॉल्ट होगा मोस्ट प्रोबेबली नेट सिवर ब्रंट, ये वही है, बट मेरा मानना है कि सोफिया एक्लेस्टन बेस्ट चॉइस है। अगर बॉल फर्स्ट हुआ तो लिंसी स्मिथ से ही हो जाएगा। सारा ग्लेन भी आप ऐड कर सकते हो। मैं फिलहाल सारा ग्लेन सेफ जा रहा हूँ, मैं मानता हूँ ये रिस्की है एक्चुअली में तो सेफ नहीं है, बट ये टीम मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर है, आइदर ग्लेन वरना लिंसी स्मिथ। बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो यही दोनों में से मेरा कैप बीसी बनेगा अलोंग विथ एक्लेस्टन। अगर बांग्लादेश ने बैटिंग फर्स्ट बॉलिंग फर्स्ट ले लिया तो दोस्तों सीवर का बैटिंग आएगा, तब सीवर को कैप बीसी बना सकते हो। बट अगर बांग्लादेश ने फर्स्ट इनिंग्स में दोस्तों बैटिंग किया तो मेरे हिसाब से शायद सीवर का बैटिंग का ज़्यादा ज़रूरत ना पड़े, तो सीवर बीसी सही नहीं होगा, तब बेटर होगा स्मिथ या फिर ग्लेन। ग्रैंड लीग में बेल भी यूज़ कर सकते हो, इंग्लैंड टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है। फिलहाल ये रहेगा कवरेज, कुछ भी अपडेट आएगा अगले मैच के कवरेज के साथ मिलता है मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। थैंक यू दोस्तों।